बीकानेर से अभी तक की सबसे बड़ी ब्रेकिंग पर आपकी एक नज़ा बीकानेर में कुरोना पॉजिटिव की मृत्यू बीकानेर के पीबियम अस्पताल में कुरोना के प्रारंबिक लक्षन पाय जो आने के बाद अलाज ले रही महीला की मौध हो गई है सुतरों से मिली जनकारी के नुसास आठ वर्षी इसमाहिला ने अभी अभी अन्तिम सांस ली है इसमाहिला की सांपलिंग आज ही हुई थी रिपोर्ट आते ही उसने पहले ही मौध हो गई बार-बार हम जिस बीकानेर की रिपोर्ट के नेगेटिव आने को लेका सेव सेव बात कर रहे थे उस बीकानेर में हालात ये बने हैं कि महीला की जांस रिपोर्ट भी नहीं आए और उसे मौध लगी गई पीकानेर में कोरोना से ये पहली मौद है और अगर देखा जाए तो इती जल्द हुई मौद का ये अपने आप में राजुसान में तो संभेवता पहला उधारन है सुबाद दो रिपोर्ट आने की बाद जिस स्वास्विभाग हरकत में आया लोगों की सैंप्लिंग का काम शुरू हुआ उससे ये साफ था कि प्रचाशन बड़ी अशंका से घबराया हुआ है गाइडलाइन के तहत हुआ कोरोना मृत्य का कांतिम संसकार 20 से जादा को ले गए जांच के लिए देर रात कोरोना से जिस महिला के मृत्यू हुई उस कांतिम संसकार भी सुरक्षा नियमों के तहत करवाया गया इस बीच रात में ही सक्री हुए स्वास्विभाग के टीम महिला के असपास के 20 से अधिक लोगों को जाच कले ले गए कल देर रात हुए इस वाके के बाद हरकत में आये प्रशाश्चन ने सकता और जरूरी फैस्दे लेते हुए कोरोना को रोकने के लिए तैशुदा गाइडलाइन का अक्षुरक्षपालन किया